हालो गाइज कैसे हैं आप सब आशा करते हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो मैं हूँ अंजू और अंजू से अनलाइन शॉपिंग में आप सभी का स्वागत है तो आज मैं आपके लिए लिखे आई हूँ लगा तो मैंने इसको पर्चेस कर लिया यह एक अनार कली बांधनी कुरती है जो कि देखने में एक दम सुन्दर लगती है तो मैंने मिंत्रा पे इसको देखा तो मुझे काफी अच्छी लगी लेगिन इसका प्राइस जो था फ्रेंट्स बहुत ही हाई था तो मैंने इसको मुझे आज तक रिसीव हुए है उन सब को मैंने सेनिटाइज करके ही विडियो बनाया है क्योंकि मुझे भी सेहत का बहुत ही ख्याल है क्योंकि मेरे घर में भी छोटे बच्चे है तो उन सब चीजों का भी ध्यान डखना पड़ता है तो यह वाली जो कुरती है चलिए तो उसे जो मैंने अपना साइस मंगा या है वो स्मॉल साइज मगा या फरेंट देख सकते है और इसमें जो कलर है वो ड कलर है और इसका ओरिजनल प्राइज जो है जैसे कि मैंने आपको बोला बहुत ही हाय है तो देख सकते री सेवन डबल नायन रूपिस है यह 3,800 की कुर कूर्ति आपको मिल जाथि है सामने की तरफ से इसका नेग जो है नेग के ओपर आपको इसतरह से गोटा पत्ती वर्क मिल जाता है जो कि काफी सुंदर लग रहा है कि यह जो कूरती है यह हैं बांधनी औरिक लिया शीवान मत्रेल कंदे में तो इसका जो मत्रेल है इस तरह बॉर्डर लगा के मिल जाता है जो की काफी अच्छा लग रहा है देख सकते हैं बहुत ही सुन्दर है और यह पूरा प्रिंटे टानार कली कुरती है बीच बीच में इसमें जो गोल्डन कलर का प्रेंट है ना फ्रेंट्स वह वाश करने के बाद शाहिद ना जाए र यह देखिए यहां पर आपको इस तरह से यह वाली डोरी मिल जाती है यह देखिए यहां पर इस तरह से टैसल्स मिल जाते हैं जो की काफी अच्छे लगते हैं यहां पर इस तरह से आपको यह डोरी मिल रही यह वाली यह देख सकते हैं यहां पर इसको टाई भी कर सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको यह डोरी मिल जाती है इसके अंदर फ्रेंड्स आपको इनर भी मिल जाता है इनर का quality भी काफी अच्छा है इनर का जो material है फ्रेंड्स वो है सैंटून material जो कि मैं आपको दिखा देती हूं तो यह देख सकते हैं इस तरह से आपको material मिल जाता है material का जो quality है काफी अच्छा है बहुत ही soft quality है और इसका जो shiny आप देख सकते हैं जब आप इसको light में wear करेंगे तो ये काफी ज्यादा shiny करेगा ये वाला कुर्ती तो inner का material मुझे काफी अच्छा लगा बहुत ही अच्छा है और बहुत ही मोटा है तो मतलब इसमें कैसे transparent नहीं लगेगा इसका जो भी inner का part है काफी अच्छा है तो ये जब हम लोग कुर्ती wear करेंगे तो बिल्कुल भी transparent नहीं लगेगा तो आगे की तरफ से फ्रेंट देख सकते हैं इस तरह से गोटा पट्टी मिल जाता है ये पूरी इतनी border में और यहां से आपको friends cut मिल जाता है front side से इस तरह से आपको cut मिल जाता है ये देख सकते हैं ये वाला border जो है आपको गोटा पट्टी वाला ये ये बस यहां से सीधा लेके बस एक side से ही लगाया गया है जो कि आपको दिखा देती है देखिए इस तरह से वाय की design में और यहां से नीचे हैं तो काफी अच्छा है friends इसका look काफी अच्छा आएगा और back side से पूरा आपको इस तरह से मिल जाता है ये देखिए ये देखिए काफी फ्लेरी कुरती है friends काफी अच्छी है नेक की बात करूँ friends तो ये आपको color नेक मिल जाता है इस तरह से तो 18 रुपे में आपको ये अच्छा भी लग सकता है और reasonable भी लग सकता है क्योंकि ये जो कुरती है सिप 18 रुपे के आपको कुरती मिलती है अनारकली कुरती इसके साथ आपको कोई भी चूड़ीदार या फिर दुपट्टा नहीं मिलता है तो थोड़ा सा लग सकता है कि कॉस्ली है अगर इसके साथ लुदी को चूड़ीदारी ओ फिर दुपट्टा मिल जाता तो एंट섯 अरुपे म काफी अच्छा आपको यह शूंट रेयार होजाथा तो काफी अच्छी घूए फ्रेंट्स लेकिन इसाली होडे की महेंगी है कुरती तो काफी अच्छी है तो अगर आपको पर्चेस करना ह तो आप जब भी इसमें 50% या फिर 80% आफ पिले तभी आप इसको पर्चेस करें नीचे की तरप से देख सकते हैं यहां पर आपको गोटा पट्टी का लेस लगा हुआ मिल जाता है इस तरह से बॉर्डर पूरी कुरती में आपको मिल जाता है तो यह जैसे मैं आपको दिखार यहां पता चलेगा कि तरह से दिखती है तो फ्रेंच चलिए देखते है, इसको पैनने के बाद किस América पर देख सहरे Physique देखते हैं तो चलिए देख वार्टो को फेनने के बाद किस तरह सी दीन पहलता है तो चलिए देखते हैं कि आपने अभी ट्राइवन हॉल देखा ही क्यों इसको मैंने पहनने के बाद किस तरह से यह कूर्ति लग रेती जैसे कि आपने देखा ही है कि आपको आप बात बताना चाहूंगी कि इसका जो नेक का डिजाइन है जैसे कि आपने देखा होगा मैंने जोба कि nhânे का डिजाइन तो काफी अच्छ फरेंट लेकर इसका जोनेक है बहुत दीप मतलब डीप है बहुत डीप है प्रेंट इसका नेग एकडम पूरा डीप चला जाता है जो कि मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा इसकी वज़े से यह जो कुरती है में रिटन में दे दूंगी क्योंकि मैं इतना डीप नेक वाले नहीं पहन पाती हूं बैक साइड से अगर डीप नेक है तो चल जाता है थोड़ा बहुत इंसान एक्जस कर लेता है लेकिन सामने की तरफ से अगर डीप नेक होगा तो इतना कंवर्डेवल नहीं फील होता है वेर करने में और मेरे जो ड्रेसे से आप लोग अगर वीडियो देखते हैं मेरे रेगुलर तो मैं इंडियन वेर ज्यादा पसंद करते हूं पहनना वेसटन में मैं बहुत ही क्म यूज कर थे वेस्टन भी पहनती हूं तो मेरे जो टॉपस रहते हैं तीशर्ट्स रहते हैं वह फुल हैंड 3-4 णि रहते हैं में ज्यादा डीपनेक के यूज़ नहीं करती हूं हां आगर ब्ल लेकिन अगर कुरती में आप बोलेंगे तो सामने से डीप नेक जो रहता है वो उस तरह से जो भी कुरती आती हो मुझे बिल्कुल भी अच्छी ने लगती हाली में जो मैंने एक वीडियो अप्लोड की थी उसमें भी ब्लैक कलर का मैंने कुरता जो दिखाया था उसका भी जो नेक का डिजाइन था प्रेंट्स काफी अच्छा था लेकिन उसका जो नेक था वो बहुती डीप था जिसके वज़े से मैंने उसको रिटन में दे दिया और ये वाला जो कुरता है फ्रेंट्स इसको मैंने रिटन में डाल दिया है बस बाकी तो कुरता बहुती अच्छा है लेकिन प्राइज के हिसाब से अगर देखेंगे तो बहुत हाई प्राइज लग रहा है अट्रासो के आपको इतनी महेंगी कुर्ती मुझे नहीं लगता की वर्थ करती है अगर आप आफ्लाइन लेने जाएंगे तो आपको अट्रासो ननीसो दो हजार तक बहुत ही अच्छा एक पूरा सेट आ जाएगा जो कि काफी अच्छ रिजनेबल प्राइज में आपको मिल जाएगा तो सिब आपको सत्रासो रुपे की एक कुर्ती मुझे थोड़ा सा ठीक ठाक लगी तो अगर आपको पर्चेस करने हैं फ्रेंट्स मेरे डिक्स्क्रिशन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगी तो लिंक के त्रू जाके आप इसको पर्चेस कर सकते हैं मेरी वीडेयो आपको पसंद आई होगी अगर आपको थोड़ी सी प्हyond मेरी वीडियो किसी काम शले लगे तो फ्लीज एक लाइक करो करें एस सी एक नई वीडेयो देखने मेरे जलुर सब्सक्राइब करें तो चलिये फ्रेंड्स मिलती हैं आपको कुछ नए टापिक के साथ नई वीडियो में बाई बाई फ्रेंड्स टेक केर